केआरके ने कल एक ट्वीट किया था जिसमें उन्होंने मुंबई पुलिस को टैग करते हुए बताया था कि कैसे Mika Singh ने उनकी पिक्चर्स को मॉर्फ करके Video बनाया और अब Mika Singh ने यह भी कहा है कि वो केआरके की 14 साल की बेटी के पिक्चर्स के साथ भी यही करेगा और इन बातों को सही प्रूव करने के लिए केआरके के पास मैसेजेस और एविडेंसेस भी है। केआरके और मीका की अपनी प्रोफेशनल लड़ाई है, ऐसे में फैमिली को खींचना बहुत बुरी बात है। केआरके के इस ट्वीट पर लोगों ने भी अपना गुस्सा जताया कि क्यों मीका इस हद तक जा रहा है। अब मीका का इस पूरे मामले पर रिएक्शन आया है। मीका ने एक ट्वीट करके बताया है, देखो ये सब इसका अब नया ड्रामा है, सारी एक्ट्रेसेस को उल्टा सीधा कमेंट करने वाला मुझे बोल रहा है। खैर मैं इसके जैसा घटिया नहीं हूं कि मैं इसकी फैमिली के बारे में बोलूं। इसके आगे मीका ने कहा है, बेटा please come back to India. जाहिर सी बात है मीका ने केआरके पर कुत्ता सॉन्ग रिलीज किया जिसमें केआरके की पिक्चर्स को एक्ट्रेसेस की बॉडीज पर लगाया गया है, कुत्तों के मुंह पर लगाया गया है। इस तरह से मॉर्फ करके इस गाने को तैयार किया गया है और इसी पर केआरके ने एक Video बनाया जिसमें उन्होंने न सिर्फ मीका को सुअर कहा बल्कि एक रेपिस्ट भी कहा।